Hello everyone, Indian air force ने चाइना के स्पाई बलून्स की हवा निकालने की तैयारी कर ली है। असल में चाइना ने हाल के समय में कई देशों में ऐसे स्पाई बलून्स छोड़े। इन बलून्स के ऊपर ऐसे इक्विपमेंट लगे होते हैं जिसके थ्रू वो चीज़ों की इंफॉर्मेशन ले सकें, जासूसी कर सकें। और ये स्पाई बलून्स का फिनोमेना चाइना की ओर से अमेरिका, जापान, कोरिया जैसे देशों के ऊपर लगातार किया जा चुका है। और भारत के ऊपर भी स्पाई बलून्स के थ्रू स्पाइंग करने की कोशिश वो कर सकते थे और कर रहे भी थे। एक बार अंडमान के आसपास भी ऐसा एक बलून देखा गया था, लेकिन उस वक्त भारत इसके लिए प्रिपेयर्ड नहीं था और अब इंडियन एयरफोर्स ने इसकी तैयारी भी कर ली है। हाल ही में हाई एल्टीट्यूड पर, यानी इंडियन एयरफोर्स के विमान ऐसे किसी भी स्पाई प्लेन को उड़ाने की क्षमता रखें। ये स्पाई बलून्स जो लो टेक्नोलॉजी वेपन्स की तरह देखे जाते हैं, जिनके अंदर अलग अलग सेंसर्स लगे होते हैं, स्पाई कैमराज लगे होते हैं, ये काफ़ी दूरी को कवर करते हैं। और क्योंकि इनके अंदर कोई ऐसा टेक्नोलॉजी इस्तेमाल नहीं होता, रडार वगैरह से अक्सर ये बचकर निकल जाते हैं। और इसका इस्तेमाल चाइना ने अमेरिका के ऊपर नज़र रखने के लिए किया था। 2023 में अमेरिका के एफ ट्वेंटी टू फाइटर जेट्स ने इन्हें तबाह किया था। उसके बाद से चर्चा का विषय है। भारत के आसपास भी इनके होने की संभावना की जा सकती थी। असल में साइज़ में काफ़ी बड़े 2000 पाउंड के वेट वाले और 200 फीट बड़े ये बलून्स में सोलर पैनल्स और सर्विलेंस कैमरा लगे होते हैं। तो ये जहाँ से भी गुजरते हैं उन जगहों के इन्फॉर्मेशन ये अपने साथ कैद करते रखते हैं और इन सिग्नल्स को वो चाइनीज़ गवर्नमेंट तक या उनके खुफिया विभाग तक पहुंचा सकते हैं। ऐसी ही कुछ साइटिंग्स 2023 में देखी गई थी यूएसए के ऊपर, जहां चाइना के ऐसे स्पाई बलून्स उनके ऊपर से उड़े थे। कुछ ऐसी खबर थी कि क्या ऐसे स्पाई बलून्स का इस्तेमाल भारत के खिलाफ भी लगातार चाइना करना चाहेगा, और वो कर भी रहा है। और इसीलिए भारत के रफाल जेट्स के थ्रू इंडियन एयरफोर्स ने अब ये दिखा दिया कि भारत भी इन चीज़ों को तबाह करने के लिए तैयार है, इसके लिए कैपेसिटी बिल्ड कर चुका है। और क्योंकि यूएस जैसे देश के ऊपर ऐसे बलून का इस्तेमाल करना दिखाता है कि कैसे वो इस लो टेक के थ्रू हाई इंफॉर्मेशन गेन करना चाहते हैं। लो टेक्नोलॉजी मतलब जो बहुत ही इनएक्सपेंसिव है, जैसे कि इससे पहले वर्ल्ड वॉर टू के समय में भी जापान इसका इस्तेमाल किया करता था, या कई देश ऐसे बलून छोड़ा करते थे जिससे वो दूसरे देश के जो बेसेस हैं या उनका जो सिस्टम है उसको पहचान सकें। और अब रफाले के थ्रू इंडिया ने भी कोशिश की है कि हाई एल्टीट्यूड पे जो भी ऐसे बलून्स अगर इंडिया के खिलाफ कभी भी चाइना यूज़ करता है तो उन बलून्स को एयरफोर्स शूट करने की क्षमता रखती है, वो भी पूरी एक्यूरेसी के साथ। और इसीलिए भारत के डिफेंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये। अब सवाल ये आता है कि ये चाइनीज़ स्पाई बलून्स जब अभी जो स्पाई बलून को उड़ाया गया ईस्टर्न विंग के पास उड़ाया गया था, यानी अरुणाचल प्रदेश के रीजन के आसपास ही हमने इसको उड़ा दिया। हालांकि ये प्रैक्टिस के लिए था, चाइना का बलून नहीं था ये, पर ये दिखाता है कि इंडियन एयरफोर्स अब इस चीज़ के लिए कम्प्लीटली तैयार हो रही है। ईस्टर्न एयर कमांड खासतौर पे फोकस कर रही है कि कहीं भी अगर ऐसा कोई उनको बलून दिखाई दे रहा हो, अभी पचपन हज़ार फीट की ऊंचाइयों से ऊपर के एल्टीट्यूड पर ऐसे बलून्स अगर उड़ेंगे तो उनको उड़ाने की क्षमता या उनको फोड़ने की क्षमता तैयार रखती है इंडियन एयरफोर्स, यानी कोई भी इंफॉर्मेशन चाइना तक पहुंच ना पाए। अब सवाल यह है कि ऐसे बलून्स का इस्तेमाल चाइना करता क्यों है? देखिए, ये ये जो बलून्स होते हैं इनकी खास बात ये होती है कि चाइना के पास सैटेलाइट्स भी हैं, तो चाइना सैटेलाइट से भी डेटा दे सकता है। लेकिन बलून्स का इस्तेमाल इसलिए किया जाता है क्योंकि पहला तो ये बहुत इनएक्सपेंसिव होते हैं, काफ़ी सस्ते होते हैं और काफ़ी ईजिली मैन्यूवरेबल होते हैं। इनके अंदर कुछ सोलर पैनल्स होते हैं और जिसके थ्रू इनको फिर मूव भी कराया जा सकता है। इनएक्सपेंसिव होने के अलावा ये लो स्टेक वेपन्स की तरह देखे जाते हैं। अगर आपके देश में किसी दूसरे देश का फाइटर जेट जाता हुआ दिखे या कोई ड्रोन जाए तो उसको एक बहुत बड़ा सिक्योरिटी रिस्क समझा जाता है और इससे उस देश के साथ आपके युद्ध की स्थिति बन सकती है या फिर चीज़ें एस्केलेट कर सकती हैं एक ऐसे स्तर पे जहां एक विवाद दो देशों के बीच में उत्पन्न हो सकता है। बलून क्योंकि एक बहुत ही छोटा और लो टेक डिवाइस है तो इस पर चीज़ें उतनी लेवल पे एस्केलेट नहीं करती। एक बलून पर कोई देश दूसरे से युद्ध करने की क्षमता तक नहीं आएगा, ऐसा अनुमान लगाया जाता है। और क्योंकि ये काफ़ी सस्ता होता है और इसके साथ खास बात यह है कि इसका दोष सीधा सीधा किसी देश पे मढ़ना बहुत आसान है, क्योंकि आप अलग अलग देशों से इक्विपमेंट लाकर एक बलून बना सकते हो और उसको छोड़ सकते हो। अब ये बलून आपने ही छोड़ा है या आप तक उसको ट्रैक करना थोड़ा मुश्किल काम है। लो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए इस बलून के थ्रू कोई भी किसी भी देश के बेसिस कहाँ पर है, वहाँ पर क्या चल रहा है, उनके ऊपर नज़र रखना या वहाँ तक का वहाँ की थर्मल इमेजिंग करना भी अब संभव हो जाता है, जिससे अंडरग्राउंड बेसिस का पता भी लग पाता है। सैटेलाइट्स के मुकाबले ये काफ़ी लो एल्टीट्यूड तक जा सकते हैं और इनको ट्रैक करना अक्सर उतना आसान नहीं होता अगर ये बहुत करीब ना हो तो। और क्योंकि टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करने के बजाय इसको लोअर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके चलाया जाता है, यानी इसमें कम एडवांस टेक्नोलॉजी इस्तेमाल होती है, तो ये किसी के लिए ऐसा मॉनेटरी सरदर्द भी नहीं होता किसी देश के लिए। इसीलिए इसका इस्तेमाल चाइना लगातार कर रहा है और भारत की एयरफोर्स अब इसके लिए पूरी तरह तैयार है। ईस्टर्न एयर कमांड ने यह दिखा दिया है कि कहीं भी ऐसे बलून्स अगर दिखाई दिए जो चाइना के लिए खुफिया खबर ले जाएंगे या फिर चाइना को एडवांटेज देंगे तो भारत की एयरफोर्स उसके लिए पूरी तरह से तैयार है। इससे पहले अमेरिका में और यूरोप के कुछ रीजन्स में चाइना ने इसका इस्तेमाल किया था। ये बलून पहली बार इस्तेमाल नहीं हो रहे। वर्ल्ड वॉर टू के समय में भी इसका इस्तेमाल होता था, पर तब दुनिया में टेक्नोलॉजी इतनी डेवलप नहीं हुआ करती थी। या तो उसके अंदर कोई इंसान होता था या बलून्स के थ्रू प्रोपेगेंडा करने का काम किया जाता था, या फिर बेसिस को देखा जाता था कि कहाँ पर आर्मी के जवान हैं, कहाँ पर एक टैंक्स हैं, कहाँ किस तरह के इक्विपमेंट रखे हुए हैं। अब हालांकि बलून्स का इस्तेमाल बढ़ चुका है। इस बलून के अंदर अब ऐसे इक्विपमेंट लगाए जा सकते हैं जो और डिटेल डेटा प्रोवाइड कर पाए। तो अगर चाइना भविष्य में इसका इस्तेमाल हाई एंड टेक्नोलॉजिकल इक्विपमेंट लगा के करना चाहे तो वो उससे इंफ्रारेड इमेजेस और कई तरह की इंफॉर्मेशन गेन कर सकता है। इवन इसका इस्तेमाल जैमर्स की तरह या फिर किसी क्रिटिकल एरिया में जहाँ का कम्युनिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, मान लो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज या मान लो आप कहीं सिक्योरिटी अपरेटस है इंडिया का, वहाँ पर जाकर जैमर्स लगा के अगर आपने बलून भेज दिया तो इस तरह के काम भी हो सकते हैं जिससे काफ़ी बड़ी दिक्कतें खड़ी हो सकती हैं। इसीलिए बलून्स का इस्तेमाल आगे और बड़े लेवल पे किया जा सकता है और इसलिए इंडियन एयरफोर्स का ये तैयार होना कि ऐसा कोई भी बलून अगर इंडिया के एयर फील्ड के आसपास कहीं से गुजरता है तो उसको तबाह करने की क्षमता एयरफोर्स रखती है, ये संदेश दे चुकी है इंडियन एयरफोर्स। तो चाइना का ये हमला भी झेलने को इंडिया तैयार है और मुंहतोड़ जवाब देने की भी तैयारी कर चुका है। अब आपको क्या लगता है, क्या चाइना फिर भी कुछ ऐसे बलून्स इंडिया में भेजेगा और क्या भारत को भी ऐसे बलून्स बना के तैयार रखने चाहिए चाइना के लिए? ये था आज का वीडियो, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।